हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है हमारे tricky education चैनल पर। और दोस्तों आज हम आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों और जितना हो सके शेयर करें दोस्तों, ताकि हमें हौसला मिले और हम आपके लिए बढ़िया से बढ़िया वीडियो लेकर आएं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो आज का टॉपिक है ias में पूछे गए क्वेश्चन, जो कि interview में पूछे गए थे ias के बड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो आप इसको ध्यान से सुने। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, मुर्गी ने भारत और चीन के बॉर्डर पर अंडा दिया दोस्तों, ठीक है, तो यह अंडा किसका होगा? क्या है कि भारत, मुर्गी ने भारत और चीन के बॉर्डर पर अंडा दिया, तो यह अंडा किसका होगा? तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि कुछ ने सोचा होगा कि भारत का होगा, कुछ ने सोचा होगा चीन का होगा, लेकिन ऐसा गलत है दोस्तों। यह अंडा मुर्गी का ही होगा, ना ही भारत का होगा और ना ही चीन का होगा दोस्तों, ठीक है। तो नेक्स्ट है दोस्तों, प्रिया अरुण की बेटी है, अरुण प्रिया का पति है, मतलब अरुण प्रिया के पिता का क्या है? क्या है क्वेश्चन दोबारा देखेंगे। प्रिया अरुण की बेटी है, अरुण प्रिया का पिता है दोस्तों, ठीक है। प्रिया जो है वो अरुण की क्या है, बेटी है, और अरुण प्रिया का पिता है दोस्तों, मतलब अरुण प्रिया के पिता का डैश है, मतलब क्या है? तो दोस्तों इसका सही आंसर नाम, मतलब जो अरुण है वो प्रिया के पिता का नाम है दोस्तों, ठीक है। तो नेक्स्ट है दोस्तों, पेन ड्राइव को hindi में क्या कहते हैं? ये एग्जाम में पूछा गया था कि दोस्तों पेन ड्राइव को hindi में क्या कहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं बता दूं कि इसको स्मृति शलाका कहते हैं। क्या कहते हैं? स्मृति शलाका कहते हैं पेन ड्राइव को hindi में दोस्तों, ठीक है। तो नेक्स्ट है दोस्तों, ऐसी कौन सी जगह है जहां अगर 100 लोग जाते हैं तो 101 होकर आते हैं? मतलब ऐसी कौन सी जगह है जहां 100 लोग जाते हैं, अगर 100 लोग जाते हैं तो वहां 101 होकर आते हैं, मतलब एक लोग बढ़कर आता है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि इसको ऐसी जगह बारात है, मतलब कितने भी लोग जाएं, अगर 100 लोग जाते हैं तो दुल्हन के साथ 101 लोग आते हैं दोस्तों, यानी कि एक दुल्हन के आने से एक लोग बढ़ जाता है दोस्तों, ठीक है। तो नेक्स्ट है दोस्तों, ऐसा कौन सा सवाल है जिसका उत्तर हम हाँ में नहीं दे सकते? ऐसा कौन सा सवाल है जिसका उत्तर हम हाँ में नहीं दे सकते? तो दोस्तों ये है नींद में, यानी कि जब हम नींद में हो तो हमें पता नहीं चलता, और कोई भी अगर आपसे सवाल पूछे तो आप उसका जवाब नहीं दे सकते दोस्तों, ठीक है। तो नेक्स्ट है दोस्तों, ऐसा कौन सा पदार्थ है जो पानी में जलता है? ऐसा कौन सा पदार्थ है जो कि पानी में जलता है? तो दोस्तों मैं बता दूं कि सोडियम जो है, Na सोडियम, जो कि पानी में जलता है दोस्तों, ठीक है। तो ये एग्जाम में पूछा गया था दोस्तों, बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट है दोस्तों, रेलवे स्टेशन को hindi में क्या कहते हैं? क्या है? रेलवे स्टेशन को hindi में क्या कहते हैं? तो आपको बता दें कि दोस्तों hindi में क्या कहते हैं रेलवे स्टेशन को कि लोहे पथ गमीनी विराम बिंदु कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं? लोहे पथ गमीनी विराम बिंदु रेलवे स्टेशन को hindi में कहते हैं दोस्तों। ठीक है, ये रेलवे स्टेशन जो है वो इंग्लिश का वर्ड है और इसका hindi का नाम है लोहे पथ गमीनी विराम बिंदु। ये interview में पूछा गया था दोस्तों। ठीक है, तो नेक्स्ट है दोस्तों, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, ताकि हम अगले क्वेश्चन जब भी अपलोड करें तो आपको पता चले दोस्तों। ठीक है, तो नेक्स्ट है दोस्तों, ऐसी कौन सी चीज़ है जो रोशनी होने पर बनती है और अंधेरा अंधेरा होने पर ख़त्म हो जाती है? क्या है? ऐसी कौन सी चीज़ है जो रोशनी होने पर बनती है और अंधेरा होने पर ख़त्म हो जाती है? तो दोस्तों परछाई, इसका सही आंसर है परछाई। परछाई अंधे रोशनी होने पर बनती है और अंधेरा हो जाने पर समाप्त हो जाती है दोस्तों। तो नेक्स्ट है दोस्तों, ऐसा कौन सा प्राणी है जो जिसका खून नीला होता है? क्या है? ऐसा कौन सा प्राणी है जिसका खून नीला होता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ओक्टोपन। क्या नाम है? ओक्टोपन है जो उसका नीला खून होता है, यानी कि नीले रंग का रक्त होता है। तो थैंक यू दोस्तों। दोस्तों हमारे tricky Education चैनल पर जाकर आप और भी वीडियो देख सकते हैं ट्रिक के साथ दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड थैंक यू.